नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार सरकार हमेशा एक आंकड़ा जारी करती थी। वो आंकड़ा क्या था? वो आंकड़ा था रिकवरी रेट का, कि हमारे बिहार में रिकवर होने वालों की संख्या बहुत ज्यादा है, प्रतिशत ज्यादा है, मिलने वालों का मरीज जो नए मिल रहे हैं उनका आंकड़ा कम है। पर शायद अब बिहार में इस पर बात नहीं किया जा रहा है। आखिर क्यों अब सरकार रिकवरी दर को लेकर बात नहीं कर रही है? इसका सबसे बड़ा कारण है कि जहां 1 जुलाई को बिहार का रिकवरी दर 77% था, वो आज 19 जुलाई को गिरकर बासठ दशमलव नौ एक प्रतिशत पर आ गया है। अब सरकार क्यों नहीं रिकवरी दर को लेकर आवाज उठा रही है कि हमारा रिकवरी दर इतना अच्छा है? जब अच्छे थे तो, तो आप बता रहे थे कि हमारा रिकवरी दर अच्छा है, अब जब रिकवरी दर गिर गया तो इस पर भी बताइए कि रिकवरी दर क्यों गिर गया। सबसे बड़ा बात रिकवरी दर के गिरने का वो है जांच का बढ़ना। पहले जांच जहां 3000 4000 होते थे, अब आंकड़ा यह 10,000 से ज्यादा का है। जैसे ही आंकड़ा 10,000 से ज्यादा का गया, मरीजों के मिलने की संख्या 1000 को पार कर गई है। प्रतिदिन 1400-1500 से ज्यादा ही मरीज मिल रहे हैं, जैसे आज 1412 मरीज मिले हैं। और आज जो बिहार स्वास्थ्य विभाग ने आंकड़ा बताया उसके अनुसार रिकवरी दर बिहार का हो गया है बासठ दशमलव नौ एक प्रतिशत। राष्ट्रीय औसत रिकवरी दर का है बासठ दशमलव आठ छह प्रतिशत। मतलब समझिए कि दोनों जो है अब आंकड़े मिल गए हैं, राष्ट्रीय दर और बिहार का रिकवरी दर। ये आंकड़ा एक दो दिन में और पीछे जा सकता है बिहार का रिकवरी दर का, क्योंकि ये प्रतिदिन गिरते जा रहा है। ये ध्यान दीजिएगा, 1 जुलाई को ये आंकड़ा था 77%, 2 जुलाई को हो गया 76, 3 जुलाई को हो गया 75, 4 जुलाई को हो गया 74। ये आंकड़ा गिरते जा रहा है, बिहार का रिकवरी दर बढ़ नहीं रहा है। दिल्ली या अन्य राज्यों को देखिए आप, रिकवरी दर वहां बढ़ रहा है। गुजरात, गुजरात का रिकवरी दर जहां पहले 45 और 50% था, वो रिकवरी दर अब बढ़ के हो गया 70%। गुजरात ऊपर के 5-6 टॉप रिकवरी रेट वाले राज्यों में गिना जा रहा है। बिहार का रिकवरी दर में स्थान हो गया है 17वां। सबसे ऊपर लद्दाख है, दूसरे नंबर पर दिल्ली, तीसरे नंबर पर है हरियाणा, जहां का रिकवरी दर सबसे अच्छा है देश में, जो लगभग 75% से ऊपर के हैं। ध्यान आपने दिया होगा तेजस्वी यादव की बातों पर। पिछले दिनों उन्होंने कहा था कि अगर बिहार में आंकड़ा 20,000 से ज्यादा टेस्टिंग कर किया जाने लगे तो डेली 5,000 10,000 मरीज मिलना यहाँ शुरू हो जाएंगे। मैं नहीं कहता कि 10,000 मिलना शुरू हो जाएंगे, लेकिन यह आंकड़ा जाहिर तौर पर बात है कि बढ़ेगा। आज जो 1400-1500 मरीज मिल रहे हैं, अगर 20,000 का टेस्टिंग हो तो 3-4 हजार मरीज तो मिल ही सकते हैं, अगर इस अनुपात में देखा जाए तो। उन्होंने कहा था तेजस्वी यादव ने कि बिहार में डेली 30-35 हजार की टेस्टिंग होनी चाहिए जनसंख्या के आधार पर, क्योंकि 12 और 13 करोड़ की जनसंख्या है बिहार की, उस हिसाब से बिहार में टेस्टिंग बहुत पीछे है। और आंकड़ों के हिसाब से देखें तो सही बात है कि बिहार में टेस्टिंग बहुत पीछे। उन्होंने कहा कि अगर इतने टेस्टिंग होने लगे तो बिहार का जो कोरोना हॉटस्पॉट है वो ग्लोबल हॉटस्पॉट बन जाएगा, यानी वैश्विक हॉटस्पॉट जहां सबसे ज्यादा मरीज मिलेंगे। सीधा सीधा उनका इशारा बिहार सरकार पर था कि लॉकडाउन के द्वारा उन्होंने किसी तरह की कोई व्यवस्था नहीं की, किसी प्रकार का कोई सुनियोजित तरीका नहीं बनाया बिहार में कोरोना चेन को ब्रेक करने को लेकर। एक आंकड़ा हम देख लेते हैं कि पिछले 24 घंटे में कितने मरीज बिहार में ठीक हुए हैं। पिछले 24 घंटे में 826 मरीज बिहार में ठीक हुए हैं। सोलह हजार पांच सौ संतानवे मरीज जो है पूरे के पूरे बिहार में ठीक हो चुके हैं, जिसमें कि आंकड़ा है जो बिहार का टोटल कोरोना मरीजों का छब्बीस हजार तीन सौ उन्यासी का है, जिसमें से सोलह हजार पाँच सौ संतानवे मरीज ठीक हुए हैं। नौ हजार छह सौ दो केस अभी पूरे बिहार में एक्टिव है। तो बिहार का रिकवरी दर काफी पीछे जा रहा है और यह चिंता का विषय है बिहार वासियों के लिए, हम सभी के लिए। और इसको तोड़ने में और ये जो रिकवरी दर है उसे बनाने में और कोरोना वायरस जो फैल रहा है इसको चैन को तोड़ने में हमें भी सहयोग करना होगा, मास्क का उपयोग करना होगा। बाहर नहीं निकले तो ज़्यादा बेहतर, अगर निकल रहे हैं तो जो भी सुरक्षा के मानक तय किए गए हैं, मास्क लगाना, सैनिटाइजर पास रखना ताकि कहीं अगर किसी चीज़ को छूते हैं तो तुरंत हाथ को साफ करने के लिए, और कोशिश तो करें कि घर में ही रहें, खुद सुरक्षित रहें और बिहार को सुरक्षित बनाएं।